मैं यूवा उहरतावा सितारा अमन हसन जर्मेनी को अपने साथ चोड़ा है और मैं मंच पर सम्मानी करने के लिए अपने बड़े भाई चनाफ फायाद सेर्वानी साथ सिटी पाउर्णल ते जो आना है उड़ो गुलाना चाहता हूँ आईए शिर्वानी साथ आपके दस्ते मुपारक से ही होसला अबजा ही होगी दोस्तों एक बार सुपरफीक्स के लिए उर्जोर तालिया होना बहुत जब रही है दिखें कमाम टीम हमारी है यह हमारे भाई है आजब लड़के और विश्यो गुडलक मिलरिया डंज सूपरफी आपके क्रिकेट के वहां में गुहेतर सी दोनी सुरेश अरेणा की जनत देखने मिले ऐसी आप वीक देंशामा और अच्छे पुटेंशल पर आप क्रिकेट के लिए धाइए अब शेर आगया है शेर के पीछे सूपर कीड आगया आप चाहे क्रिकेट हो चाहे बोल्योड रहांस संज्री सूपर स्टार टीम की बारी है जिनके बेडल में बगदे-बड़े स्टार खिल जारहे इद इस तरह वो ऑक्षन खिलने वाले है रहांस संज्री सूपर स्टार टीम इसके अनर है अबिवादन सुविकार कीजिए शमीम जराजपूरी का मैं इस वक्त मौझूद हूपी के जनपत आजमगर्श शहल के मशहूर होटल गिरेन डिसार में जहां पर आजमगर्श प्रेमियर लेग सीजन वन एक यहां पर जो खिलार यहां पर आया हुए है उनकी बोली लगाई जा रही है यह आजमगर्श की सरजमीन पर धर्ती पर बहुत ही शांदार यह टूर्णमिंट होने वाला है और एक अलग का यह पिरके टूर्णमिंट होगा हमारे साथ कुछ लोग बाचीत करने के लिए मौजूद है आजमगर्श की सरजमीन पर यह बहुत ही शांदार जो टूर्णमिंट होने जा रहा है आजमगर्श प्रेमियर लेग एपियल सीजन वन के नाम से जो है अपना परिश्य दिए और इस पूरे कारिक्रम के बारे में आज जो हो रहा है आपको टूर्णमिंट वरे मता हूं मेरे नाम सार सुजीत शान है मैं रानीकी सरहाएं का रहने वाला हूं और मैं इस टूर्णमिंट में एक और मुजह बुलाया गया है और ये जो टोनामेंट है सर में बताना चाहूंगा APL Season 1 आजमगड पीमेल लीग ये 2023 पहला सीजन चल रहा है ये आज जो आप ग्रेंडा इशार होटल में आप आए वे हैं सर आज खिलाडियों की निलामी हो रही है जिला आजमगड के आपको 9 खिलाडी लेने है यानि जो प्लेंग 11 होती है 9 खिलाडी आजमगड के होंगे 2 खिलाडी आप All Over India से आप कहीं से ले सकते हैं आपको कोई रोक निया आप जिन को बुलाना चाहाए आप उनको बुला सकते है अपने टीम में खेलने के लिए और ये जो टुनामेंट कराने का हमारा मक्षद है ये ग्रीन बॉल से टुनामेंट होगा इस हमारा में मक्सद ही है कि हम युगाओ को जो नए नए लड़के उभरते निकल रहे हैं जो किर्केट में अपने आपको दे टीमें रहेंगे नहीं इसमें जो है आप देखेंगे उत्तम 11 फाफा महू खिलाडी आजमगड के रहेंगे लेकिन इनमें जो टीमें है वो बाहर की टीमें है CRPF गाजीपूर है, उत्ता मिलेवन फाफा महू है और इसके बाद जो आजमगड की कई मुकामी टीम है कामाक्षी ग्रूप बारा बंकी है ऐसी जो कई टीमे हैं वो भी पाटिसिपेट कर रहेंगे पुल केतरी टीमे हैं इसमें इस टोनामिन में इस टोनामिन में पंदरे टीमे हैं, तीन पुल बनाये गए हैं जिसमें एक पुल में पाँच-पाँच टीमे होंगी हर पुल के अंदर और जिस तरीके से IPL होता है उसी तरीके से APL होगा जो आठ टीमें जो 15 टीमों में से निकल कराएंगी निर्धारित आठ टीमें उनका quarter final का मुकाबला खिला जाएगा कै रोजा है कै दिवसी है यह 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 जो है दो नॉम्बर से सर्फ शुरू होगा यह 9 नॉम्बर तक चलेगा इसको जो लाइब दिखाने के लिए जिस तरीके साथ IPL को देखते हैं उनका प्रसारण होता है वैसे हमारा स्टेडियम बनकर तयार हो रहा है वहाँ पर सर हमने पीचेस तयार करना सुरू कर दिया है इस्टेडियम जैसा उनको माहूल दे रहे हैं और कोशीज हमारी यह है कि उसो एक बड़ा टोनामेंट का आयो जंग करें तो इसमें जो है टिकेट वगर पास वगर रखा गया है नहीं नहीं सर बिल्कुल फ्री आप कास्ट है कोई भी यहां पर आ सकते हैं वो देखें कोई निशुलक है कोई चार्ज नहीं है हमारा मकसद यह किर्केट को बढ़ावा देना जगह कोंसे रखिया सर वह नसीरपूर जगह है यहां आप आजमगड से 13 किलोमेटर दूर बिलरिया गंच के निकट है यह जगह वहां पर यह टोनामेंट हो रहा है यह जो हम जिस चैनल पर प्रसाइद कर रहे हैं यह भारत का स्पोर्ड चैनल जो टेनिस क्रिकेट का 7070 है वो भारत के अंदर नंबर एक पर है और उसमें पर आपको यहाँ पर आपको पो प्राज़ देखने को मिलेका आपको डाई प्रसाठ देखने को मिलेका आप रिपे ले सकते हैं आप उसमें मत में किरिकेड के जो भी नियम अपन। रूल्स हैं वह इसमें निधारित किया गए हैं जी MATT क 11द he यहां से लोग किरकित खेल कर और देखकर यहां से ले के मंबई तक यहां से जा सकते हैं जो यह नियों है जी मेरे अब्दूलजी मैं एक फंदर्पूर रहने वाला हूं जो जिल अजम पढ़ता है ठीक है अज्छे अपके कहना है यह से ऑजम प्रिमियर लीग एपियल सीजन वन को लोगे करें यह अजम ऑफियल जो प्रिमियर लीग है जो हमारे खुसुस है जो हमारे दोस्त हैं इस हूँ है इन्शालला जिस तरह से यह मेहनद चलिए जिस तरह से फॉंक्शन हो रहा है और खिलारी को बोली लग रहे हैं इससे लग रहे है कि मैं बहुत अच्छा होगा बहुत शांदार होगा मैं यहां पर बहुत सारे ऐसे खिलारी है जिन्हों ने किरकट के दुम्या में और आजम के रहने वाले नुमान शेख सबना सुनते ही है और फराज सर फलाज अमद है ऐको है यह झालले हैं जो कि पुरी टीम में वह नोगर करंके हैं और हमारे दोस्त सानु आज बेजो शेरोगां से तालुक रखते हैं उन्होंने जम कर मेहनत की है इस टीम को और इस मैच को भलाने के लिए मैच काम्याब रहे यह मौजवान जो आजमगड के हैं यह लोग आजमगड की आन बान शान को बहुत बलाने जा रहे हैं और यह जो टुर्नमेंट हो रहा है आजमगड की सरजमीन पर इसका जो है मैसेज और इसका पैगाम बहुत दूर तलग जाएगा क्योंकि यह अपने आप में एक अलग तरह का यह टूर्नमेंट है यह अपना परिशे दीजिए जी मेरा नाम शेहनवाज है शेरवास से मेरा तालुक है शेरवास रायमीर आजमगड और कमिटी ने मुझे एपील चेर्मैन का पत दिया है और चेर्मैन में चार लोग हैं और टोटल कमिटी में चालिस लोग हूँ किला हूँ अन्डराम लोलाओर फुल बाउन्टी सब किला हूँ आजमगड के बाहर भी किला हूँ लेकिन इस टॉर्नमेंट में अलग यह है कि यह आईपील के तरज भी है इसलिए आउक्शन हो रहा है और हमको इस टॉर्नमेंट को इस लाइग बनाना है कि यह हम उत्तर प जो इनके दो दो प्लेयर आइकान इंडिया से हैं और जो आइकान इंडिया वह भूद अच्छी पलियर आ रहे हैं आज खिलाडियों की बोली लग रही है निला मी हो रही है तो सबसे महगा खिलाडी कौन भी गया अभी तक तो सबसे महगा खिलाडी जो है वो सी गुरूप का चल रहा है उसमें नाम जहन में नहीं है मेरे क्योंकि मैं तो बाहर आ गया था लेकिन वो एक हजार पॉइंट सबस इसमें प्लेयर से में अब्लय को सब्साइब जो जो सब्सक्राइब नहीं मिलेता है प्रढ़ HOLBy गहाँ नहीं मिलेगा तो ऑर भी मशुर्ट खिलादो्क जब फैसी च्री करें चाहत्थ… इसमें अच्छे प्लेयर में केक्यार नसीरपूर अकबर है आसिम खान है और जमाल राइडर्स में अहमद जमाल नुनियाडी है उनकी टीम में उसामा पंडिया है खंडवारी का आज की डेट में बहुत अच्छा प्लेयर है और यासिर शेख है जो भीवंडी स्परिस के नाम बहुत अच्छे बलाल चाहूँ है वो भी अच्छा प्लेयर है बहुत सारे रखी मिर्दा भी अच्छा खिलता उसमें कासिम खान नसीरपूर है फैसल खुरासाओं है अदनान अन्दीर पटी सारे अच्छे अच्छे प्लेयर है आजम गड़े प्रिमिर लेगे एस अप्या किसी हस्तिक बलाया है जो इस ऑपनिया या नाम का मशूर है कंसे लोग को आमन्तृत कि आपने ह、、 हम लोग के तो प्रोग्राम था कि की सी इंटरनेशनल प्रेयर को बलाने का और है थोड़ा बहुत लगे हैं किसी प्लेयर को ही बलाने में रांजी ट्रॉपी बलेर हो या इंटरेशनल पलेर हो सिर्फ प्लेयर को इसलिए बलाएंगे कि हमको मैश थोड़ा अच्छा करना हैं और वो आएंगे तो हमको आइडिया भी देंगे कि हाँ आप लोग में यह कमी है यह अच्छा या इनको बुलाना चाहिए क्योंकि वो सीनियर हैं वो स्टेट खिले हैं तो जाहिर है कि वो कुछ अच्छा शुरूरा है यह दो नॉमबर से स्टार्ट है और नौ दिन मैश चलेगा दस नौमबर को फाइनल है और हम लोग की पूरी एक कमीटी बनी है और कमीटी में कम से कम 20 से 25 गाओं की लड़के हैं 40 कमीटी मिंबर हैं सब लोग का बहुत अच्छा योगदान है और हर तरीके से है कोई पैसे के सपोर्ट कर रहा है कोई अपने आवास से सपोर्ट कर रहा कोई अपना वक्त दे रहा है वक्त सबसे कीमती है वक्त ही तो एक ऐसा है कि जो हर किसी के पास नहीं है लेकिन अलामदुरिल्ला हर तरीके का सपोर्ट है हमारे शाहिद भाई है सारियां से यह भी अच्छा सपोर्ट कर रहे हैं आजीम इरफान खुनननपूर इनका भी को जो है यहां करने जा रहे हैं और बहुत ही शांदार यह टूर्नमिन दोने जा रहा है आप लोग आईए इस टूर्नमिन का लुट आईए क्योंकि बहुत ही अलगतरा का टूर्नमिन रहा और बहुत सारी बहुत तैयारिया इसके लिए की जा रही है यहां पर खिलाडियों संजरपूर से और इसमें हमारी टीम है यहां संजर सुपरिश्टार जो एपियल में इसमें निलामी चल लई है उसके लिए आए हुए यहां पर क्या कहना है इसे को लेकर इसलिए को लेकर जी नहीं जो है एक भविस दिख रहा है आजमगट का और जो एपियल कमेटी है और पूरी टीम इसको अगर शरी दिया जाए तो यासिर सहनवास एरवानी अब यह दो लोग में इस ग्रूप को ले जाने के लिए एपियल गुरूप कर रहा है इसमें लब चाहिए छोटा हो चाहिए खिलाडी हो यह नहीं जो तक इस टोनमें में पूरे आजममट में जो था कोई नियम नहीं था सबसे पहली बात यह आउक्षन जो आप देखी रहे हैं इस समय चल रहा है भी अंदर बोली लगी लग रही है यह पहली बात है और यह जो एपियल भुरूप है पूरा मलब इस पर काम कर रहा है एक तरह से कि इसको पुरवांचल नहीं उत्तर परदेश नहीं इसको एक पूरा इंडिया लेवल पे ले जाने का प्रोगाम है काफी अच्छा है जो यहां के हाँ हरिश पांडिया आ रखे हैं एक इंटरन चली रही है अभी सीगरेट की चल लिए और पंदरा टीमें हैं आपे जो उनकी आइकॉन पलेयर चॉइस पलेयर रहा रखे हैं और काफी लोग गेश्ट चीफ गेश्ट भी आ रखे हैं आपे हमारे साहिद भाई भी अभी यहां पर मुजूद है तो काफी लोग है चली रह अभी बोली चल लगी है आगे अभी देखते हैं क्या होता है इसमें और अपना परशे दिए मुहमद साहिस आरिया इस टॉर्णामेंट के बारे में बस मैं यही कहूंगा कि जो टॉर्णामेंट कमेटी बनाएगी टॉर्णामेंट जब होता था आदमगड में तो बहुत होता था चकिंग रहती थी यह कमेटी बनाने का में मकसद है कि बलेरों का भविस यानि फ्यूचर सुद्रे चकिंग बहुगरा बैंड यह पूर्णामेंट चकिंग नहीं कर सकता कोई भी चैक कहीं कभी हो यूपी कहो अल इंडिया कहीं से भी आएगा बेश्ट अंपायर ल ग्रूब की यह तमाम लोग चे जो खबरों नज़र चनल से बाचित कर रहे थे आप दो नौंबर दोहजात तेईस को आज़र जरूर आईए तश्रीफ लाईए नसीरपूर विलरिया गंज के पास यह जो तो नमिन शुरू होने जा रहा है उसका मज़ा लीजिए और उसको देखिए क्योंकि आजमगर के जो नौजवान हैं उन्होंने किरकेट के दुनिया में अपना एक नाम पैदा किया है एक मकाम हासिल किया है नारे साथ खबरों नेज़र चनल से बाचित करने के लिए मौजूद है साकिब खान जो जराजपूर से आपका तालुक है और पहली बार ऐसा हो रहा है कि पलरों की बोली लग रही है और अच्छे इंतजाम से हो रहा है टुनामेंट पहले ऐसा कभी नहीं हुआ और यह वन अप देश टुनामेंट होगा इस जिले का या तो कहें तो पुरवान चल का बहुत बहतर टुनामेंट है और तयारियां उरू जीर पटी अब्दुरमान जराजपूर ओसामा जराजपूर और ऐसे तरह के चार पांच खिला रही हैं फैसल खुरासों एक बेतरी प्लेयर हैं सब जो इंशालला फेता हासिल करेगी कम से कम है बीस के तो बीस हजार ग्राउंड पर अलाई दस हजार के करीब उपर प्रशकों की छमता रखता है नसीरपूर गाउई नहीं नसीरपूर के पूरफ साइड रोड उसपार बगवार जो चार गाए था तो वहां पर लोगों ने बात करके पर्सासन से तो जगह अपने अंडर में ली हुई है फिलाल टूनामेंट के लिए महनत कर रहे हैं मैदान को लेगर बातचीश चल रही है और इंतजाम हो रहा है बहुत इतियासिक दिन रहेगा आजम गड़ में वन अब दो बेस टूनामेंट होगा इंशाल्ला लोग आईपियल देखेंगे यह कहना आपका सही है समय का रखा दो नौंबर से लेकर दो नौंबर से दस दिन तक चलेगा और मेंसज क्या देना है इस टूनमील के जरीए से आप मेंट करिये फलेरो से कहना है मुझे लड़कों से जो खिलानी है उनसे कहना है कि आपके लिए प्लेट फार्म तयार किया जा रहा है आपके लिए प्लेटफरम तैयार किया जा रहा है और देखिए मैनत करिए आपको आगे बढ़ने का एक मौका है यहां से और बढ़ेंगे आप हम आपके लिए एक रास्ता दिखा रहे हैं हमारे साथ ख़बरों नजर चनल से बातचीत करने के लिए मौजूद हैं शाह अवग पिर में लीग हो रहा है अब तो आकसर देखें हैं कितना शामदार हुआ है यहां पर सिर्फ और सिर्फ एक सोच है कि हमारे जो आजमगड के प्लेयर हैं यह लोग निखर कर सामने आएं और दूर तक हमारे प्लेटों का नाम जाए और अगर खेल भाउना हमारी जगी तो इ उसमें आप देखेंगे कि बहुत सारे मुलक देखेंगे इस प्रॉमिन को और हमारे प्लेटों के सिर्फ मकसद यह ही है कि हमारे बच्चों में डिस्सिप्लीन आ जाए अच्छा खेल है और खेल बहुत अच्छी चीज़ है बहुत जरूरी है सहत के लिए और इनसान के मेल मेलाब के लिए अमंचैन के लिए यह बहुत जरूरी है खेल लेकिन अगर हम लोग खेल के यहीं कितम हो जा रहे हैं गाओ में कस्बे में तो यह भी बहतर नहीं है अगर हम खेल nell हैं वक्त दे रहे हैं पैसा खरच कर रहे है तो इसका हमारा नाम ऊपर दूर तक जाना च लेकिन उनको अभी तक हिंदुस्तान नहीं देख पा रहा है इस एवेंट से ऐसे प्लेयर मिलेंगे जो हिंदुस्तान में दूर तक जाकर खेलेंगे कुछ नए बच्चे हमारे हैं जो अभर कर सामने हैं उन्हीं को ज्यादा फोकस किया गया है कि जो नए बच्चे हैं तो सब लगी थी तो अभी ग्रेड में जो अभी 45 प्लेयर बचे हैं पंदरा बैट मैंस पंदरा आल डाउंडर पंदरा जो बॉलर्स हैं यह आदम के टाप के जो चाटा गया एक में रखा गया है अभी उसके बोली लगने वाली है स्वाती मुझे बोली लगे कि तब उसमें आसली जंग होगी और ये एपियल में सबसे यही रिक्वेस्ट कर रहा हैं कि हम लोग तो इसके मिंबर हैं आप भी सब लोग इसको जुड़िए और इसका सपोर्ट कीजिए कहीं से इसका निगेटिव थाट मत लेके आए पॉजिटिव थाट लेके हम आएंगे तो इंशालला हमा किर्कित आज में बड़े दावे के साथ कराँ कि हिंदुस्तान के में किर्किटर इतने हैं कि अगर तीन टीम मना दे जाए हिंदुस्तान की तो भी हम दुनिया की किसी भी टीम से आँख मिला सकते हैं किसी ऐसे मशूर खिलारी का नाम बताए जो इस किर्कट को नमिल्ट का हिस्सा बना रहा है। किस चीज हमारे आजम बड़ में क्यों नहीं हो रही हमारे पहले खिल रहे हैं लेकिन बस वही के खिल कर सो दो सो पांस में हैं अब मुझे लग रहा है शमीम भाई कि अगर ये खिल चला कुछ कमपनी की निगा आएगी हमारे जिस तरह से मंडी में मुंबई में बड़ी किसी ऐसी शक्सियत का नाम बताएं या किसी ऐसी प्रेसिनाल्टी का नाम बताएं जो काफी मश्भूर हो चुकी है तो जो इस रिकोनमें में जो है गिस्ट बनेंगे या फिर शिंक्र करें हम लोग की बात तो जो आजम बड़ के याने पैचाने सोशल वरकर हैं आलहमनिल्ल कि हाँ अच्छा टोनामिंट हो और इसमें आप देख रहे हैं कि हरिश पांडिया जी आ जाये थे मुंबई से चलके और पंदरा टीम हमारी बनी है पंदरा टीमों का नाम महतर रखा हुआ है सब कामाक्षी गुरूप है के क्यार टाइगर है सब ऐसे पंदरा टीम है जिसमें लाए लाँे आइकान हों कि हो बाहर के दो प्लेयर ला सकता है दो आइकान नी पूरे बगोरे इंज्टे से 2-1 पलेयर We UP और इंडिया ने बाहर के अखिछ。 आपके जो है सरफ्राज है अब दुल्ला है अब दुल्ला ही लोगों नाम पैदा किया है एक मश्वूर नाम है क्या यह लोग भी इससे क्रिकेट उन्मी का हिस्सा बनेंगे रहेंगे जी हा नुमान शेक का नाम तो आप लिया है तो नुमान शेक तो लेड़ी यहां पे हैं और सरफ्राज अब दिल्ला बाल बर बर तो टेनिस बाल से दूर हैं सीजन बाल से हैं लेकिन आप देखेंगे जो करनम बाला है इंडिया का टॉप का आल राउंडर है वो भी आ रहा है अपनी नेजरों के सामने देखेंगा और इस कौमिन में इतने सिस्टम हैं कि आप रिवीड ले सकते हैं आप रन आउट के लिए अपील कर सकते हैं तो आपको रिप्ले देखने के मिलेगा और जो हमारा ग्राउंड बन रहा है वो बाहर से खड़े को नहीं देख पाएंगे तो आप पैक रहेगा जो दर सक आएंगे उनको जगा दी जाएगी प्यार से आप बैटिये ट्रोनमेंट देखिए दो नॉम्बर एक ऐसा दिन होगा जो बहुत बयादगार दिन होगा शमीम भाई आप भी वहाँ पे रहेगा और यहां पे रहान संजरी साहब देखिए दे चलो कुछ हो रहा मस्कुली चल रहा हूं तो मैं सारे महमानों का शुक्रिया दा कर रहा हूं कि आप लोग यहां पर हैं और शमीम भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि इस आवाज को दूर तक ले जाने के लिए यह थे शेर अवन शेख जो राजा को सिक्रवूर के र चागों के सफर में दबबा हों आधियों का तो अंजाम जिमत के सवा कुछ भी नहीं यह दुनिया नफरतों के आगरी स्टेज पे है इसका इलाज महबबत के सवा कुछ भी नहीं तो महबबत का यह पैगाम यह जंड़ा गारा जा रहा है इंशाला आप देखेंगे खबरों नदर चनल के लिए शमीम जराजपुरी आदम है आजा और तमाम खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें वीडियो पसंद आए तो लाइका और शेयर करें खबर और विग्यापन के लिए संपर करें